हमे तऽ वएह कमाइ करै छियै एकटा बच्चा हमरो विकलांग।
कमा कमा कर को पंजाब दिल्ली बाल बच्चा झोपड़ी तो ऐसे ही है।
झोपड़ी जो शुरू से था आज तक
शुरू से था हाँ एकदम शुरू से।
सुविधा में राशन मिल रहा है फ्री।
राशन मिलता है। हाँ हाँ
हाँ राशन मिलता है फ्री में। और जो इंदिरा आवास है वगैरह जो भी है वो सब हमको लोगों को नहीं मिला है। एक एगो जो मान के चले अभी जो अभी बोले कि जो हम पाँच साल से राशन दे रहा है सरकार फ्री में, अभी गरीब लोगों के लिए नज़र में वही बढ़िया है, मोदी सरकार।
हाँ हाँ। कौन है वो?
कुछो नहि इएह कमाबै करै छै खाइ पियै छै तऽ आरो कोन परिवर्तन हेतै? नहि हमरा आरके सरकारी पैसा कोनो वृद्धो पेंशन नहि मिलै छै।
अच्छा, आपको भी नेता को जानती हैं? कुछ नेता को? कौन कौन नेता को जानती हैं?
अभी तो नरेंद्र मोदी को हम जानते हैं।
नमस्कार, मैं कौशलेंद्र प्रियदर्शी, आप देख रहे हैं news4Nation का चुनावी सफर। एक आदम गोंडवी की कविता है, जब मैं इस गांव में पहुंचा तो मुझे याद आया, काजू भुना प्लेट में विस्की गिलास में, राम राज उतर आया विधायक निवास में। तो दूसरी तरफ हम purnia लोकसभा क्षेत्र में हैं और गांव की स्थिति देखते हैं तो कुछ अजीब सा महसूस होता है। एक भी घर के ऊपर छत नहीं है, टीन, 45 डिग्री टेम्परेचर। आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी दर्दनाक स्थिति है। जिस गर्मी में नेता एसी में बैठ करके नीति बनाते हैं, तो दूसरी तरफ जिस ग्रामीण क्षेत्रों के लिए और जिस जनकल्याणकारी योजनाओं को अंजाम दिया जाता है, तो उसका परिणाम देखिए। ये मचान है, ये गांव में, purnia के अमूमन गांव में आप जाएंगे सुदूर इलाकों में तो ये बना रहता है, घर भी रहता है और इसी तरह का मचान रहता है जहां लोग बैठते हैं। संभवतः एक परिवार के द्वारा ये बनाया जाता है। हालांकि पेड़ वगैरह आ, लगाया जाता है और बांसवाड़ी भी है यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे जब हमने कुछ देखा, ये शांति टोला है ना, शांति टोला है, तो मेरे मन में इच्छा हुई कि इन लोगों से बात करें कि आखिर क्या मसला है कि इधर किसी के घर के ऊपर छत नहीं है। दूसरी बात कि इनको क्या सरकारी सुविधा, जो प्रधानमंत्री आवास योजना की बात की जाती है, मोदी गारंटी की बात की जाती है, अन्य चीज़ें राशन की बात की जाती है, तो सरकारी योजनाओं का अगर लाभ मिलता या मिल रहा है तो इनके जीवन स्तर में कितना सुधार हुआ है, ये बड़ी बात है ना।
लेकिन मकान की स्थिति, यह बात प्रधानमंत्री तक भी या जो भी सत्ता में बैठे लोग हैं उन तक ये बातें पहुंचनी चाहिए कि purnia लोकसभा क्षेत्र के कई गांवों में, खासकर ये इस गांव में हम आए हैं शांति टोला में, हम इधर से गुजर गुजर रहे थे तो मैंने देखा कि एक मचान है और जितने हम सम, अपने संवाददाता से भी मैंने बात करने की कोशिश की कि आर्थिक स्थिति या सरकारी योजनाओं का लाभ इन्हें मिलता है कि नहीं। बाद में बात करेंगे इनका जीवन कैसे चलता है। हमारे साथ कुछ महिलाएं भी हैं, इनसे बात करेंगे कि आखिर कैसे जीवन चलता है। आपका क्या नाम है?
शीला देवी।
शीला देवी, जोर जोर से बोलिए।
मौसमात शीला देवी।
शीला देवी।
हाँ जी सर।
तो आपके बच्चे हैं?
चार लड़का है।
चार लड़का है।
हाँ जी सर।
तो आप यहाँ जो गांव में रहती हैं तो जीवन कैसे चलता है, कहाँ से पैसा आता है, क्या करती हैं?
ऐसे सर मजदूरी ऐसे जीवन कैसे कमा करके पालते हैं बस।
हाँ, मजदूरी करती हैं।
हाँ।
बच्चे सब मजदूरी करते हैं और फिर बच्चे बाहर भी रहते हैं, कमाने जाते हैं?
बाहर ऐसे कमा कर के ऐसे बाहर उहार से ऐसे।
अच्छा अच्छा, बाहर में सब कमाता है, दिल्ली रहता है, कहाँ रहता है?
हाँ। नहीं ऐसे न purnia ऐसे कुदरा उदरा ऐसे
रोजगार करै छै इएह ठेलावला।
अच्छा, जैसे आपके पास भी आते हैं। आपका क्या नाम है?
उर्मिला देवी।
अच्छा, उर्मिला देवी। आपको जो जितनी बातें की जाती हैं, आपका जीवन क्रम कैसे चलता है? आप तो, आपकी उम्र हो गई, आपके भी बच्चे होंगे, वो कैसे जीवन गुजारती हैं?
हमे तऽ वएह कमाइ करै छियै। एकटा बच्चा हमरो विकलाङ्ग छै, एके गो छेबे करै, विकलाङ्ग छै।
हाँ,
हमरा वृद्धो पेंशन नहिए मिलै छै, नहि मिलै छै।
न मिले छै। वाकई ये बात सरकार तक पहुंचनी चाहिए कि जब आप वृद्धा पेंशन देते हैं, हालांकि इसमें कुछ लोग कहते हैं आपको मिलता है,
मौसमाती सर मिलते हैं।
हाँ इनको मिलता है। अब बगल में जो एक महिला है उनको वृद्धा पेंशन भेंट नहीं होता, तो आखिर इनके नाम पर कोई राशि उठा ले जाता है या कुछ और होता है? और, और कुछ मिलता है आपको? आपके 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 बच्चे पढ़े लिखे कि नहीं पढ़े लिखे?
हँ, पढ़ै छै, बी ए पटवन छै।
बी ए पार्ट वन छै, सब सरकारी में पढ़ल छै?
हँ, अभी किछो नहि मिलै छै ओकरा।
नहीं, नहीं, जैसे अच्छा, साफ विकलांग छै।
नहि।
हमारे साथ एक बूढ़ी माता जी हैं, इनसे भी बात करेंगे। आपका नाम क्या है माता जी?
और मिला देवे।
आप भी उर्मिला देवी हैं?
हाँ, वो ननद है।
ननद है, ननद हो जाए छै। तो ये ये जो देखते हैं सर, ये गांव में तो आप बहुत दिनों से रह रही हैं, हैं?
बहुत दिन का
ये यहीं आपका ससुराल हुआ?
नौ पोता छै।
नौ पोता छे।
हाँ,
अच्छा अच्छा अच्छा, कितना बेटा था आपका?
हाँ, दुईटा, एक ठो गुजर गया, एगो है वहाँ घर है।
कितने बेटा? हाँ हाँ हाँ, ठीक है। तो आप जब यहाँ आई थी, आपका विवाह जब हुआ था तो आप यहाँ आई थी, और आज में परिवर्तन है कुछ?
हाँ, नहीं आया तो बहुत दिन। यह कमा कमा कर को पंजाब दिल्ली बाल बच्चा लिया।
ये लिया है।
हाँ लिया है और कुछ नहीं करता है नहीं। झोपड़ी तो ऐसे ही रहा।
झोपड़ी जो शुरू से था आज तक झोपड़ी,
शुरू से था हाँ एकदम शुरू से था।
अभी तक झोपड़ी है।
झोपड़िए है।
मतलब जीवन स्तर में जैसे पहले इलाज करवाने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता होगा, स्कूल नहीं होगा, इस सब में कुछ बदलाव हुआ कि नहीं
नहीं।
नहीं नहीं उसमें बदलाव हुआ है।
हुआ है ना?
तो सरकारी बन के है ही ना।
सरकारी स्कूल बना, ये सब कुछ हुआ?
नहीं इसनी नहीं होलो छै से।
स्कूल में पाँच साल से राशन दैये रहल छै कौन हेल्प करतै?
हाँ हाँ हाँ।
हाँ, इधर आइए आप जरा सा भाई साहब, आप इधर आइए तो थोड़ा सा।
हमरे पोता ई
हाँ हाँ हाँ, बताना चाहिए। हाँ, आए, क्या बोल रही हैं?
आ
सरकारी लाभ कुछ मिलता
वही चारि सौ मिलै छै महीना। हाँ चारि सौ महीना मिलतै।
मिलता है, है ना?
हाँ हाँ।
और कुछ लोग हैं हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। हालांकि कुछ महिलाएं थी वो चली गईं, एक नौजवान है, उनसे बात करते हैं। आपका क्या नाम है भैया?
अरविंद मंडल
अरविंद मंडल जी।
जी।
ये क्या आपको यहाँ जो मतलब ऐसे आ जाइएगा, कुछ बदलाव देखते हैं म-, अ, मतलब अपने जीवन में इधर?
इधर बदलाव क्या है, वो तो मान के चलिए कमाते खाते अपना है किए, जैसे मेहनत मजदूरी है।
हाँ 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 हाँ,
अब मान के चलिए कि राशन एगो जो है ना अभी सुविधा में राशन मिल रहा है फ्री।
राशन मिलता है। हाँ हाँ हाँ।
हाँ, राशन मिलता है फ्री में। और जो इंदिरा आवास है वगैरह जो भी है वो सब हमको लोगों को नहीं मिला है।
काहे नहीं मिलता है? कभी मुखिया से पूछे बात।
मान के जहाँ जो भी मुखिया सरपंच है बोलते हैं ऐसा बात कि कि हाँ हो जाएगा।
हम्म,
एक मुखिया जाता है, दूसरा भी आता है, तीसरा भी आता है, प्रयास करते करते थक जाते हैं।
ओहो कहलक हो जेतै, होबे नहि करै।
तो मान के हम लोग मजदूर आदमी अगर उसी के पीछे पड़े रहेंगे तो हमारा फिर तो घर में बुरा हाल हो जाएगा ना।
कितना रोज कमा लेते हैं इसे?
तीन सौ चार सौ कमा लेते हैं।
तीन चार सौ कमा लेते, माने जीवन चल रहा, बाल बच्चा पढ़ रहा।
हाँ, पढ़ लिख रहा है।
हाँ,
चार गो बाल बच्चा है मेरा भी, देखते हैं वो लड़का है, ये मेरी वाइफ हुआ, वो मेरी मम्मी है, वो मेरा दादी है।
अच्छा
यानी हम परिवार में सुखी संपन्न है, लेकिन वही है कि किस औटी मेरा कोई लाभ नहीं है, कोई सरकारी लाभ नहीं है।
अच्छा, सब। हाँ हाँ
इंदिरा आवास जो बोलिएगा, राशन कार्ड है तो यही दोनों मियाँ बीवी का हम लोगों को मिलता है, बाल बच्चा को उसमें अभी नहीं जोड़े हैं, नाम दो को मिलता है, मेरा मम्मी को मेरा मिलता है, दादी को भी मिलता है, ऐसा बात नहीं है, झूठ बोल के क्या फ़ायदा।
हाँ, हम्म हम्म हम्म। अच्छा, एक चीज़ बताइए, आपका नाम क्या हुआ?
अरविंद मंडल।
अरविंद जी। अभी अब धीरे धीरे, अ, मतलब नज़दीक आ गया, चुनाव भी आने वाला है। नेता इतना देखते हैं, आते जाते लोग हैं, है ना, नेताओं के आने जाने का सिलसिला जारी है। आपको कोई नेता पसंद लगता है कि हाँ इसकी ये है तो हमारे लिए ठीक है?
नहीं सर, हमको तो ऐसा कोई नेता देखने में नहीं आता है।
नहीं।
एक एगो जो मान के चले अभी जो अभी बोले कि जो हम पाँच साल से राशन दे रहा है सरकार फ्री में, अभी गरीब लोगों के लिए एक नज़र में वही बढ़िया है मोदी सरकार।
हाँ हाँ हाँ। कौन है वो? अच्छा।
अभी मान के चलिए हम भी बिजनेस करते हैं, जहाँ भी घूरते हैं ना, अभी हम पचहत्तर पैसा उसी का नाम सुनते हैं, उसी का नाम सुनते हैं कि गरीब का हम मान के उसका खाता है कोई भी तो उसका गुण गाएगा ना, सरकार का खाता है तो उसका गुण गाएगा, क्योंकि मान के सरकारी जो भी लाभ नहीं मिले लेकिन जिसके घर में सात गो पाँच गो फैमिली है उसको पर डे महीना राशन मिलता है।
हाँ। उसी का नाम सुनते हैं? हाँ।
पहले तो राशन भी आता था ना, तो एक महीना आता था, दो महीना गायब। अभी तो कंटिन्यू राशन दे रहा है पाँच साल से, छः साल।
अच्छा, आप क्या करते हैं कि सब जगह घूमते रहते हैं?
ऐसे धंधा पानी ड्राइवरी करते हैं, गाड़ी चला लेते हैं,
अच्छा, तो इसी में आपको पचहत्तर प्रतिशत लोगों से जो फीडबैक मिलता है, आप बात करते होंगे लोग, क्या बोलते हैं लोग अभी चुनाव के बारे में?
बात करते हैं कि मानिक चलिए अभी हम ऐसे हम दुकानदारी करते हैं, झाल मुड़ी चाउमीन चाट बेचते हैं, जाते हैं तो मान के सौ पचास टास भेंट हो ही जाता है, सबका राय ले लेते हैं, बातें बातें में खुल जाता है।
हाँ ठीक है। हम्म हम्म
तो मान के चलिए उसमें कुछ एंटी पार्टी ऐसा है कि बोलता है ये फलना है वो चिलना है, लेकिन गरीब आदमी मुँह से सुनता है जिसका खाते हैं हम उसी को देंगे।
हम्म अच्छा।
तो सिंपल गप है, पकड़ लीजिए बात को, किसका खाता है किसको देगा।
हम्म, मतलब उससे हमारा जीवन चल रहा है, और जब जीवन ही चल रहा है, पेट के अन्न माने भूख मिट रही है, तो सीधी सी बात है कि हम
इसमें अभी देखिए सर हम बताएं, अभी मान जो राशन दे रहा है, ठीक है, वो राशन से गुजारा कर रहा है, जो कमाएगा वो तो बचत में अपना कर सकता है ना, बचत मत कर सकता है।
हाँ हम्म हम्म हम्म
अगर राशन से ही लोगों को राशन से ही परेशान हो जाता है घर में, ये जुटाओ वो जुटाओ, जब राशन उसको मिल रहा है, चार दाल जो भी मिल रहा है, मान चलिए एक महीना का जैसे छः सात आठ फैमिली है उसको चालीस किलो पचास किलो मिलता है, तो मान के चलिए कुछ तो उसको पंद्रह दिन बीस दिन राहत होता है घर में।
हम्म हम्म हाँ
पंद्रह बीस दिन कोई भी इंसान बैठ के नहीं है ना खाएगा कि मजदूरी करेगा, बस इतने हेल्प मिल रहा है।
अच्छा, नहीं खाएगा, करेगा। ये बड़ा हेल्प है। और आप जगह जगह, जैसे इन्होंने कहा कि ये भी एक हमारे लिए पत्रकार हो गए कि इनकी मुलाकात प्रतिदिन चालीस पचास लोगों से होती है, और उस चालीस पचास लोगों में कुछ तरह तरह की बातें करने वाले लोग और तरह तरह की विचारधारा के लोग अरविंद जी से मिलते हैं, क्योंकि दुकान चलाते हैं और गाड़ी भी चलाते हैं। तो ये एक प्रकार से मैसेंजर हैं और ये संदेश दे रहे हैं कि हमारे पास जो आते हैं उसमें पचहत्तर प्रतिशत जो गरीब होते हैं, वो जिनके पेट में अन्न जा रहा है, जिनकी भूख मिट रही है, वो उनकी बात करते हैं। आपका क्या नाम है बाबू?
सुनील कुमार।
ऐसे आ जाइए सुनील जी। आप क्या करते हैं?
हम तो मजदूरी करते हैं बाहर।
मजदूरी करते हैं बाहर में। कहाँ?
नोएडा।
नोएडा में रहते हो? दिल्ली।
दिल्ली।
कितना कमाते हैं रोज?
वही बारह हज़ार पंद्रह हज़ार।
बारह हजार। घर कितना भेजते हैं आप?
वही दस हज़ार बचता है।
तो कब आए हैं लौट के इधर?
यही दस दिन हुआ है।
दस दिन। तो यहाँ चुनाव का माहौल देख रहे हैं आप, क्या लगता है, क्या लोग क्या बोलता है?
देख रहे हैं। हम तो उतना घर में नहीं रहते हैं।
अच्छा, नहीं गए थे, नहीं रहते हैं।
नहीं रहते हैं।
अच्छा चलिए, अच्छा एक और बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
रविन पासवान।
रविंद्र जी, आप क्या करते हैं?
हाँ। हम मजदूरी करते हैं।
मजदूरी करते हैं।
हाँ।
तो आ, राशन आपको भी मिलता है?
हाँ, मिलता है कि।
मिलता है। चिराग पासवान को जानते हैं?
जानते हैं कि।
जानते हैं। हम जैसे अरविंद जी से अभी पूछ रहे थे कि जीवन चलाना है किसी तरह, गरीब आदमी मजदूरी करता है, रोज कमाता है, रोज खाता है, है ना? आपको कोई नेता अच्छा लगता है?
वही तो बोला तो।
हाँ।
यानी बहुत आदमी यही कहता है कि हम अगर वोट देंगे तो नरेंद्र मोदी को देंगे। बहुत चीज़ का सुविधा किया है वो।
पाकलो नहि दियौ मीठ।
हाँ, मतलब बहुत चीज़ का सुविधा दिया है। आपको क्या क्या मिला?
हमको तो कुछ नहीं मिला है, सिर्फ राशन मिलता है, इंदिरा आवास भी नहीं मिला है।
हम्म,
हम ऐसे मजदूर क्लास का आदमी है, मजदूरी करते हैं, अपना खाते हैं।
राशन मिला है तो राशन मिल जाता होगा तो कम से कम घर में सुविधा होती होगी, है ना?
हाँ हाँ हाँ, यही है।
ये बड़ी बात है। लेकिन जिन योजनाओं की बात प्रधानमंत्री मोदी करते हैं और कहते हैं कि ये बातें सारी वो उन तक पहुँचे, आयुष्मान हो गया, उज्ज्वला योजना हो गया, फिर अन्य योजनाओं की बात जो विश्वकर्मा योजना हो गया, स्किल के लिए हो गया, तो ये सबको समझना चाहिए और प्रशासन को भी इन बातों को सुनना चाहिए। ये बात पीएमओ तक जानी चाहिए कि ये भ्रष्टाचार कहाँ हो रहा है कि जिनके पास आधार कार्ड है, बाकी तमाम पहचान पत्र है, तो उन्हें आखिर सरकारी योजनाओं का लाभ क्यों नहीं मिलता है। हमारे साथ एक बूढ़ी माता भी हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। माता जी, आपका क्या नाम है?
बिमला देवी।
बिमला देवी नाम है आपका, है ना?
हाँ हाँ।
आपके कितने बच्चे हैं?
चार लड़का दू लड़की छै तऽ दोनो लड़कीके शादी भए गेल छै।
भए गेलै?
हाँ दोनो लड़कीके शादी भए गेल छै चारि लड़का छै।
चार लड़का छै। तो चार लड़का की काम करै छै?
हाँ। इएह टेंट फेंट जोतै जातै छै वएह कमाइ करि कऽ खाइ छै।
कमा कोड़ के खाइ छै। तऽ कुछ पहले से, जैसे पहले जे चीज छलै यहाँ, तो कुछ परिवर्तन भेलै है?
किछो नहि इएह कमाबै करै छै खाइ पियै छै तऽ आरो कोन परिवर्तन हेतै? नहि हमरा आरके सरकारी पैसा कोनो वृद्धो पेंशन नहि मिलै छै।
अच्छा, आपको भी नहीं मिलता?
नहि नहि मिलै छै।
हाँ हाँ, वो अब मामा को तो मिल रहा था, वो बोल रही थी।
हँ ओकरा मिलै छै हमरा नहि मिलै छै। हमरा मिली रहल छै गार्जियनके।
अच्छा, गार्जियन के मिली छै तो माने आपको नहीं मिलता है, आपको भी मिलना चाहिए, हैं, मिलना चाहिए, है ना?
नहि नहि।
आ
वएह राशन ताशन मिलै छै तऽ वएहसँ लोक खाइ पियै आर छै। चारि लड़का छै तऽ चारि लड़का एन्ने ओन्ने काम रोजगार करै छै।
हाँ हाँ, अच्छा, एकरा पहले कभी वोट देला हल?
हाँ, वोट दै छियै की।
अभी मतलब इतना नेता सब आबि जाइ छै तऽ कौन नेता अच्छा लगे छै?
एहिठिनाके देखियै ई कहै छियै कोइ नेता एहिठामके अच्छा नहि छै। अच्छा रहतियै तखनी हमरा आरके इन्दिरा आवास मिलतियै।
हाँ
नहि चारि बेटामे ककरो मिललै, नहि हमरे मिललै।
हाँ
आब तऽ हैया किछु दिनमे जेबै मट्टी तरमे आ इन्दिरा आवास नहि मिललै।
हम्म। ओ मतलब उम्र धीरे धीरे समाप्त हो रही है।
तब आ इन्दिरा आवास नहि देलकै।
इंदिरा आवास नहीं मिला है, ये बात सरकार तक पहुंचनी चाहिए। मोदी दी, मोदी जी को भी समझना चाहिए कि बीच में कहीं ना कहीं कोई भ्रष्टाचार घोटाला हो रहा है। आखिर क्यों नहीं इन गरीबों तक अमूमन जितने मतलब, अ, योजनाओं का लाभ है उनको अगर वृद्धा पेंशन मिल रहा है तो इनको भी वृद्धा पेंशन मिलना चाहिए। हालांकि इनके मालिक को मिल रहा है।
हाँ, मालिकके मिल रहल छै, हमरा नहि मिलै छै।
हाँ, तो वोट उट देबहो कि नहीं?
वोट देबै की, जकर एखन खाइ छियै, महीनेमे राशन खाइ रहल छियै तऽ हुनका देबै की, हुनका देबै।
हाँ
सर इधर जितना जाइएगा ना सर,
हँ,
हाँ
इधर जितना आगे जाइएगा सब वही
तऽ वहीमे हमरा आरके छियै।
हाँ हाँ हाँ।
मोदी जी का मिलेगा, ये बात नहीं है।
अच्छा, मोदी जी का मिलेगा। भाई मोदी जी तो गजब।
एखन जानै छियै ओकरे थ्रूसँ हमरा एखनी आरके महीनेमे मिलै छै तऽ राशन, राशन तऽ मिलै छै फ्रीमे।
हाँ, राशन मिले फ्री में, ये बड़ी बात है।
तऽ
और मैं ये आज कोई मतलब इस गांव में जहां, अ, लोगों के पास आवास नहीं है, मतलब आप समझ सकते हैं कि इनके पास कोई, हम बार-बार यही पूछ रहे हैं कि इधर के गांव से गुजरने पे ये टीन के छप्पर के नीचे रहते हैं, तो आप अनुमान लगाइए ना कि 45 डिग्री, 42 डिग्री, 43 डिग्री टेम्परेचर है, तो फिर इस बीच में ये लोग रहते कैसे होंगे। क्या नाम है आपका?
भवानी देवी।
भवानी देवी।
जी।
तो भवानी देवी जी, आपको कुछ सरकारी लाभ मिलता है? आपके हस्बैंड क्या करते हैं?
ऐसे ऐसे बिजनेस को करता है, छोटा मोटा ऐसे धंधा।
छोटा मोटा बिजनेस की करता है?
ट्रेन।
सर इसी का पुतहु है।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ, अच्छा, तो आप भी वोट दिए हैं इससे पहले?
दिए हैं।
दिए हैं।
जी।
अभी नेता को जानती हैं? कुछ नेता को?
जी।
कौन कौन नेता को जानती हैं आप?
अभी तो नरेंद्र मोदी को हम जानते हैं।
नरेंद्र मोदी को जानते हैं। तो ये नरेंद्र मोदी को सब कोई कहाँ जानता है?
इसीलिए कि वो बहुत चीज़ को लाभ दिया है, इसलिए उसको जानते हैं।
हैं?
बहुत चीज़ को लाभ दिया है।
क्या क्या लाभ दिया तो लाभ बताइएगा तब ना लाभ आप तक पहुंचा।
राम मंदिर बन गया, इससे क्या बड़ा अथी है।
राम मंदिर तो राम मंदिर
तब सबसे बढ़कर तो रामे मंदिर को हिंदू को लिया अथी दिया है तो इसीलिए उससे बढ़कर आप क्या देगा नरेंद्र मोदी?
तो राम मंदिर से आपको क्या फायदा?
बहुत फ़ायदा है हिंदू के लिए बहुत फ़ायदा है।
हाँ।
ना है कितना अब कितना बरसों से नहीं बन रहा है राम मंदिर और नरेंद्र मोदी जो बना दिया उससे बढ़कर क्या होगा?
हम्म, हाँ।
राशन अथी दए रहल छै।
राशन भी दे दिया है गैस सिलेंडर फ्री किया है।
गैस सिलेंडर फ्री किया है। तो आप उज्ज्वला योजना गैस सिलेंडर मिलता है आपको?
जी मिला है।
मिला है।
जी।
और और कोई नेता अच्छा लगता है?
और कौन?
tejashwi yadav? मतलब साफ है कि जो योजनाओं का लाभ मिलता है और यही वजह है कि लोग जो हैं, स्पष्ट है कि और उसका कारण भी दिख रहा है, इशारों ही इशारों में उन्होंने बड़ी बात कह दी, ग्रामीणों ने बड़ी बात कह दी।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।